नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने आधार कार्ड से abc id kaise bana सकते हैं। यानी abc id का full form academic bank of credits होता है। यह एक आईडी कार्ड होता है जिसमें college के छात्रों के बारे में डिजिटल फॉर्मेट में जानकारी होती है। इसमें हर छात्र को एक द्वितीय बारह अंकों का कोड जो है वो दिया जाता है। आपको abc id बनाने के लिए college से बोला गया होगा या फिर कहीं से भी आपने सुना होगा। तो abc id बनाने के लिए सबसे पहले आपको digilocker को एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। लगभग सभी अभ्यर्थियों ने abc id को डाउनलोड सॉरी digilocker को डाउनलोड कर रखा होगा और उस पर आईडी बनाया होगा। आईडी बनाने के लिए आप आधार कार्ड नंबर से, मोबाइल नंबर से और इन सबसे आप आधार digilocker का एप्लीकेशन बना सकते हैं, जिसमें आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर ज़रूर अटैच होना चाहिए। आईडी बनाने के बाद आपको यहाँ पे एक सर्च वाला ऑप्शन मिलेगा। जब आप मेन पेज पे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक सर्च वाला ऑप्शन मिलेगा। सर्च वाले ऑप्शन पे आप लोग डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करके और सर्च वाले पे जाइएगा, ए बी सी सर्च करिएगा। अगर ए बी सी सर्च करने के बाद ए बी सी वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको मैं एक और तरीका बता रहा हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाइएगा, यहाँ पे देखिएगा एजुकेशन एंड लर्नर का ऑप्शन जो है वो मिल जाएगा। एजुकेशन एंड लर्नर का ऑप्शन जब मिल जाएगा तो इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद बगल में एक और सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सर्च करना है ए बी सी, यानी कि जैसे ही यहाँ पर ए बी सर्च करेंगे, A B C, A B C का यहाँ पे एकेडमिक बैंक क्रेडिट का ऑप्शन आ जाएगा। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपकी डिटेल आ जाएगी। यहाँ पे आप अपने college के हिसाब से भी कर सकते हो, रोल नंबर के हिसाब से भी कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से कर सकते हो, किसी भी हिसाब से। जैसे आप मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर रोल नंबर के हिसाब से, रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से, इनरोलमेंट नंबर की, न्यू एडमिशन या फिर नन के हिसाब से। तो अभी मुझे इनमें से चारों चीज़ें नहीं पता है, बट मैं नॉन वाले पे क्लिक करूँगा, क्योंकि अगर आप कहीं बाहर कर रहे हैं इस चीज़ को तो आपका रोल नंबर वगैरह तो नहीं पता होगा, तो आप नन पे भी क्लिक करके कर सकते हो। नन पे जैसे आप लोग क्लिक करेंगे उसके बाद आपका यहाँ पर पूछेगा कि भाई आप कौन से college से कर रहे हो। तो जैसा कि मैं मेरठ से कर रहा हूँ, तो यहाँ पे जैसा कि यहाँ पे जैसे मैं सर्च करूँगा उसके बाद मेरा यहाँ पे जो है college आ जाएगा, सरदार पटेल यहाँ पे जैसे आ गया। उसके बाद एडमिशन ईयर क्या है, एडमिशन ईयर जैसे कि यहाँ पर 2023 आप लोगों को डाल देना है। जिस भी एडमिशन जब जब जिस भी ईयर में आपने एडमिशन लिया हो उस एडमिशन को जो है वो डाल देना है। एडमिशन में डालने के बाद यहाँ पर फिर से आपको पूछेगा कि आप किस इंस्टीट्यूट से हैं, तो सेम उसी को आपको फिर से डाल देना है, ठीक है। जैसे आप उसको डालेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको गेट document के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे गेट document के ऊपर क्लिक करेंगे तुरंत यहाँ पर फेचिंग करके आ जाएगा और यहाँ पर फेस कर जाएगा और आपका आईडी जो है वो फेस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर माई वाले इश्यू document पे ऑटोमेटिक आपको यहाँ पर भेज देगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर हो रहा है। उसके बाद ऐसे आपको थोड़ा सा रिफ्रेश करना है, ठीक है। फिर से आपको रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करने के बाद जैसे आपका यहाँ पर ग्रीन टिक आ जाएगा, उसके बाद आपका समझ लीजिए कि abc id जो है वो बनके तैयार हो गई है या फिर आपकी फेस कर ली गई है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर ये चीज़ थोड़ा सा लेट हो रहा है तो यहाँ पर एक कॉर्नर में ऊपर देख रही है रिफ्रेश का ऑप्शन है, रिफ्रेश वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप रिफ्रेश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तुरंत सारा का सारा ग्रीन हो जाएगा और ये आपके सामने देखिए एकेडमिक बैंक क्रेडिट का ऑप्शन आ गया और ये देखिए आपका आईडी जो है बन के रेडी हो गया है, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। बैंक जैसे ही आपको क्लिक करना है इस पर, जैसे A A P A A B S I D पे जैसे क्लिक करते हैं एकेडमिक बैंक क्रेडिट्स, तो देखिए सामने आप सभी के एकेडमिक बैंक क्रेडिट का ऑप्शन आ गया और आपका रेडी हो गया है ये। तो इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो या फिर अपने digilocker में रखे रहिए इसको, ठीक है।
तो ये प्रोसेस है कुछ abc id बनाने का। तो अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो डेफिनेटली आप जाके बना लीजिए सेम स्टेप को फॉलो करके। आप अगर अभी तक, अ, जो है digilocker पे अकाउंट कैसे बनाना अगर आपको नहीं पता है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे रखा है, जिस पे क्लिक करके आप digilocker पे कैसे आपको अकाउंट बनाना है वो सारी प्रक्रिया जो है वो बताई गई है, ठीक है। आप सबसे पहले अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो वो वीडियो देख सकते हैं। अगर आपका पहले से बना हुआ है तो डायरेक्टली जाकर के लॉगिन करिए, आधार कार्ड नंबर से, मोबाइल नंबर से लॉगिन कर सकते हैं और आपका आसानी के साथ abc id जो है वो बन जाएगा। आई होप सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। इस वीडियो को अपने दोस्त मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।